जिन्होंने अपने आंखों से देखा वो तो सच्चाई बोलेगा, और जिन्होंने घर पे बैठे बैठे सपने देखे हैं वो कैसे सच बोल सकते हैं? विपक्ष तो कभी सच बोलेगा नहीं है।
हम भी उस घर से बिलोंग करते हैं जो रात में बारिश होती थी तो पानी टपकने लगता था। आज हमारे पास बंगला, गाड़ी सब कुछ है। तो ये हम अपने बलबूते पे इस सरकार में हमको ऐसा कमाने का योजना मिला, हम कमा रहे हैं और आगे बढ़ रहे हैं। अभी बहुत विकास हो चुका है। आज से दस साल पहले जाइएगा तो गांव में न बिजली थी न सड़क थी, ऐसे ऐसे गांव थे जहां बिजली की तार भी नहीं गई थी।
मगर इनका होने वाला कुछ नहीं है इनका। ये सारे जो है ना ये छटपटा रहे हैं कि हम कैसे ना कैसे करके ये 2000 ये जो अब चुनाव आएगा 24 का, इसमें हम जीत लें कुछ कुछ ज़्यादा से ज़्यादा सीटें, मगर इनके हाथ में कुछ नहीं आने वाला। ये बिल्कुल अब ख़त्म हो गया है, कोई चेहरा नहीं है इनके पास। चलो भारतीय जनता पार्टी के पास नरेंद्र मोदी का चेहरा है, अब ये जो गठबंधन वाले हैं इनके पास कोई चेहरा नहीं है। इनके पास एक चेहरा बता दो, दो कोई।
जिन्होंने अपने आंखों से देखा वो तो सच्चाई बोलेगा, और जिन्होंने घर पे बैठे बैठे सपने देखे हैं वो कैसे सच बोल सकते हैं? विपक्ष तो कभी सच बोलेगा नहीं है, क्योंकि उनको तो कौवे ने काट रखा है, झूठ बोलना है उन लोगों ने। मैं ये कहना चाहता हूँ, एक बहुत बड़ा बिहार की जो लोगों के ऊपर से बोझ कम हो गया, जो नीतीश जी फिर नौवीं बार मुख्यमंत्री बन गए। अगर फिर चुनाव का बोझ पड़ता तो कितना बोझ पड़ता, कितना खर्चा आता, बच गए उससे बिहार की जनता बच गए। इसलिए मैं धन्यवाद करता हूँ किसका, बीजेपी सरकार का, मोदी सरकार का, मोदी जी का, और साथ में नीतीश का, का बधाई देता हूँ मैं। इसीलिए कहना चाहता हूँ, अच्छे काम की सराहना करो, झूठ को कौवा काटने के लिए छोड़ दो।
तो 2014 से पहले का आप देख लीजिए और 2014 के बाद का विकास देख लीजिए। हम बिहार से बिलोंग करते हैं और बिहार जब आप जाइएगा तो बिहार में 2014-2012 में एक सिलेंडर, बिहार नहीं पूरे भारत की बात बोल रहे हैं, एक सिलेंडर लेने के लिए आदमी दो दो रात जो है सो गैस एजेंसी के सामने सो सोता था, तब जाके उसको सिलेंडर प्राप्त होता था। आज एक फ़ोन पे हमको जो है सिलेंडर मिल जा रहा है। उसके बाद महंगाई की आप बात करते हैं तो चौदह से पहले अच्छे अच्छे घरों में साइकिल की औकात नहीं थी लोग को, आज मजदूर भी मोटरसाइकिल पर घूम रहा है, हर हैंड में मोबाइल है।
फिर भी विपक्ष कहता है कि बेरोजगारी फैला दी।
आप विपक्ष के बोलने से थोड़े होगा, आप आप जनता है, ये जनता है, ये पहले के अपेक्षा पहले को देखे और आज अपने आप को देख लें। हम भी उस घर से बिलोंग करते हैं जो रात में बारिश होती थी तो पानी टपकने लगता था, आज हमारे पास बंगला, गाड़ी सब कुछ है। तो ये हम अपने बलबूते पे इस सरकार में हमको ऐसा कमाने का योजना मिला, हम कमा रहे हैं और आगे बढ़ रहे हैं। और हम ही नहीं, हमारे जैसे कितने नौजुआ बढ़ गए।
तो अभी भी जो नीतीश वापस से एनडीए में आए हैं उसको कितना सही मानते हैं आप?
नीतीश बाबू का तो नहीं कुछ कहा जा सकता है, उनको तो सत्ता का लोभ है, उनको मुख्यमंत्री बनना है। हाँ हाँ, और नहीं, हाँ, बस बस भटकते रहते हैं ज़्यादा।
तो आया राम गया राम की भी उपाधि दे दी गई।
हाँ जी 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 हाँ वो है, लेकिन हमारी सरकार जब पूर्ण बहुमत में बिहार में आ जाएगी तो बिहार का चौगुना विकास और हो जाएगा। अभी बहुत विकास हो चुका है। आज से दस साल पहले जाइएगा तो गांव में न बिजली थी न सड़क थी, ऐसे ऐसे गांव थे जहां बिजली की तार भी नहीं गई थी, जिसमें वैशाली जिला से हम बिलोंग करते हैं, महुआ, जंदाहा, इस सब में दूर दूर तक बिजली का नामो निशान नहीं था। सड़क इतनी जर्जर थी कि लगता था कि लगता लगता लग, लगता था कि गाड़ी पलट जाएगा।
वो मैके में है तो क्या बोलिएगा?
तो तो ये प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के योजना द्वारा, अटल जी के योजना के तहत पूरे हर एक गांव में सड़क बन गई, बिजली बन गई, हर एक घर में शौचालय बन गया, नल जल की योजना आ गई। मिला जुला के समझिए तो अभी बहुत विकास हुआ है पहले की अपेक्षा।
महागठबंधन के बारे में तो आप जानते ही हैं, धीरे धीरे महागठबंधन ने बहुत सारे बड़े बड़े ऐलान किए थे, हम मोदी को मिलकर हरा देंगे।
वन खत्म होता जा रहा है।
क्या लगता है अब महागठबंधन की क्या दशा?
देखो महागठबंधन इन्होंने पहले भी बनाया था एक, तब भी कुछ नहीं आया था, अब बनाया, अब इसमें से भी धीरे धीरे चले गए हैं। हमने नीतीश कुमार है वो बीजेपी में आ चुके हैं, ठीक है ना। और ममता, ममता दीदी तो वो तो उसको तो भूल ही जाओ, वो क्या बताऊं उसको मैं, वो दो मुँहा सांप होता ना उस तरीके की वो है।
ममता दीदी पहले ही बना
ममता जो है वो बड़ी चालाक है, बड़े चतुराई से अपना चुनाव लड़ती है वो। अब रह गया केजरीवाल, ये कहते हैं हम सीट ब-, अकेले चुनाव लड़ेंगे, ठीक है ना। पंजाब में अकेले बोल रहे हैं, दिल्ली में कांग्रेस के साथ मिलके लड़ेंगे, पंजाब में भी मिलके ही लड़ेंगे। जब आखिरी टाइम पे आएगा ना तो ये मिलके ही चुनाव लड़ेंगे, मगर इनका होने वाला कुछ नहीं है। इनका ये सारे जो है ना ये छटपटा रहे हैं कि हम कैसे ना कैसे करके ये 2000 ये जो चौ-, अब चुनाव आएगा 24 का, इसमें हम जीत लें कुछ ज़्यादा से ज़्यादा सीटें, मगर इनके हाथ में कुछ नहीं आने वाला। ये बिल्कुल अब ख़त्म हो गया है, कोई चेहरा नहीं है इनके पास। हम-, चलो भारतीय जनता पार्टी के पास नरेंद्र मोदी का चेहरा है, अब ये जो गठबंधन वाले हैं इनके पास कोई चेहरा नहीं है। इनके पास एक चेहरा बता दो, दो कोई कि भाई च-, हमारा चेहरा ये है, इन पे कोई चेहरा नहीं है। अगर ये सा-, सारे प्रधानमंत्री की दौड़ में लड़ेंगे तो एक वो क्या नाम चारपाई या वो तख्त बिछाने पड़ेगा कि एक दिन ये, एक दिन ये, एक दिन ये, एक दिन ये।
मैं आपके चैनल के माध्यम से ये कहना चाहूँगा, आज लोग जो भी कुछ कहें, विरोधी दल के नेता या जो भी लोग बोलें कि मोदी जी के पार्टी में अनपढ़ या जाहिल ऐसे कुछ बोलें, लेकिन मैं ये कहना चाहूँगा कि बीजेपी एक पार्टी है जिसमें बड़े से बड़े नेता का बहुत पढ़े लिखे, सुशिक्षित, योग्य और सभ्य, जिसको अनुशासित जिसको अनुशासित कहा जाए, वो बीजेपी ही पार्टी में है। बाकी में तो आप देख ही रहे हैं, न बोलने का ढंग, न चलने का ढंग, किसी से कैसे बात करनी है वो भी ढंग नहीं है। आप देखिए एक से एक बीजेपी में बड़े बड़े नेता हैं। एक तो हमारे मोदी जी को देख लीजिए, एक हमारे योगी जी को देख लीजिए, आदरणीय योगी जी को, एक आदरणीय डॉक्टर सुधांशु त्रिवेदी जी हैं, गौरव भाटिया जी हैं, बड़े बड़े वकील लोग हैं, रविशंकर प्रसाद जी हैं, बड़े बड़े लोग हैं, बहुत पढ़े लिखे शिक्षित लोग हैं। और ये गधे बोलते हैं कि अनपढ़ जाहिल, तू कितना पढ़ा आके डिग्री दिखा मुझे, देखता हूँ तू कितना पढ़ा है। तो कहने का मतलब ऐसा नहीं है, ठीक है पढ़े लिखे आप होंगे, अच्छी बात है। तो पढ़ा लिखा होने का मतलब थोड़ी है कि तू ढिंडोरा लेके पीठ में पढ़ा लिखा हूँ जी, सारी दुनिया पढ़ी लिखी है। आजकल की दुनिया कोई अनपढ़ है क्या, ये बताइए ज़रा सा। तो ये चीज़ें हैं और कोई बात नहीं, मैंने आपके चैनल के माध्यम से बोला बीजेपी एक अच्छी पार्टी है, सभ्य लोग हैं इसमें, पढ़े लिखे लोग हैं <clears throat> और अनुशासित लोग हैं, इसके जितने भी नेता हैं।